हाय फ्रेंड्स, thakurelectrical के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपको dc motor ke bargikaran के बारे में बताऊंगा कि dc motor को कितने भागों में बांटा गया है, dc motor के कितने टाइप्स है। तो मेनली जो dc motor होती है वो तीन प्रकार की होती है। एक होती है सीरीज़ मोटर, दूसरी होती है शंट मोटर और तीसरी होती है कंपाउंड मोटर। तो बात कर लेते हैं सीरीज़ मोटर की सबसे पहले। तो सीरीज़ मोटर में क्या होता है, सीरीज़ मोटर की जो फील्ड कॉइल होती है वो मोटी तार और कम टर्न की बनी होती है और आर्मेचर के सीरीज़ में कनेक्टेड होती है। जिस तरह से आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, ये आर्मेचर है, ये फील्ड कॉइल है, सीरीज़ फील्ड कॉइल है और ये दोनों आपस में सीरीज़ में कनेक्टेड है। इस तरह से ये आपस में कनेक्टेड होते हैं। तो सीरीज़ मोटर का जो करंट होता है वो लोड के ऊपर डिपेंड करता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस मोटर में जो करंट है I is directly proportional to load और जो स्पीड है speed is inversely proportional to load. यानी कि जब लोड बढ़ेगा तो करंट भी बढ़ेगा और जब लोड बढ़ेगा तो स्पीड घटेगी और जब लोड घटेगा तो स्पीड बढ़ेगी। सीरीज़ मोटर को कभी भी बिना लोड के यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही ख़तरनाक स्पीड से चलती है, इसलिए इसको लोड के साथ ही यूज़ करना पड़ता है। इसको वहाँ पे यूज़ किया जाता है जहाँ पे जो है स्टार्टिंग के समय अधिक स्टार्टिंग टॉर्क की ज़रूरत होती है, जैसे कि हमारे क्रेन हो गई, ट्रेन हो गई या ट्रॉली कार, बस इत्यादि। वहाँ पे जो है सीरीज़ मोटर का यूज़ किया जाता है। अब बात करते हैं शंट मोटर की। तो शंट मोटर में जो फील्ड कॉइल होती है वो पतली तार और ज़्यादा टर्न देकर बनाई जाती है और जो शंट फील्ड में फील्ड कॉइल है वो आर्मेचर के पैरेलल में कनेक्टेड होती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा आर्मेचर है और ये शंट फील्ड कॉइल है, दोनों आपस में पैरेलल में कनेक्टेड है। और शंट मोटर में जो शंट मोटर की जो स्पीड होती है वो लोड के साथ और बिना लोड दोनों में बराबर होती है। लोड रहित या लोड सहित लगभग बराबर ही होती है इसकी स्पीड। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है शंट मोटर की स्पीड लोड पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करती है। इसमें लोड लगा हो तब भी ये उतनी स्पीड से घूमेगी या फिर लोड नहीं भी लगा हो तब भी मोटर उतनी ही स्पीड से घूमेगी। तो इस प्रकार की मोटर को वहाँ पे यूज़ किया जाता है जहाँ पे हमारे को बिना लोड के और लोड के साथ मतलब स्थिर स्पीड की आवश्यकता हो। तो जैसे कि लेथ मशीन, प्रिंटिंग प्रेस या फिर वाटर पंप, जहाँ पे हमारे को लोड सहित और लोड रहित दोनों अवस्था में स्पीड स्थिर मतलब स्थिर चाहिए हो तो वहाँ पे शंट मोटर यूज़ होती है। अब चलते हैं तीसरे टाइप की ओर, कंपाउंड मोटर। कंपाउंड मोटर में क्या होता है कि इसमें सीरीज़ और शंट दोनों फील्ड लगे होते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक डायग्राम बना रखा है, इसमें एक आर्मेचर, एक शंट फील्ड कॉइल और एक सीरीज़ कॉइल बना रखी है। इनके कनेक्शन में अभी आपको करके दिखा देता हूँ।
इसकी जो शंट फील्ड होती है वो पतली तार अधिक टर्न की बनी होती है और आर्मेचर के पैरेलल में कनेक्टेड होती है। आर्मेचर के पैरेलल में कनेक्टेड होती है तो इसको इस तरह से आर्मेचर के पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे शंट कॉयल को। और जो सीरीज़ कॉयल होती है, इसकी सीरीज़ वाइंडिंग होती है, ये जो है मोटी तार और कम टर्न की बनी होती है और आर्मेचर के सीरीज़ में कनेक्टेड होती है इस तरह से। और जो इसका दूसरा सिरा बचता है उसको डीसी सप्लाई के सोर्स के साथ इस तरह से कनेक्टेड कर देते हैं इस तरह से। तो ये कंपाउंड मोटर के कनेक्शन हो जाते हैं। तो कंपाउंड मोटर जो है फील्ड कनेक्शन के अनुसार दो प्रकार की होती है, एक होती है कम्यूलेटिव कंपाउंड और दूसरी होती है डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर। तो कम्यूलेटिव कंपाउंड मोटर की बात कर लेते हैं। कम्यूलेटिव कंपाउंड मोटर वह मोटर होती है जिसमें सीरीज़ फील्ड का फ्लक्स जो है शंट फील्ड के फ्लक्स की मदद करे। जैसे कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने फ्लक्स को जो है एरो की मदद से दिखाया गया है। इसमें करंट एक ही डायरेक्शन में जाता है दोनों में, सीरीज़ फील्ड में भी और शंट में भी। इसमें क्या करता है कि सीरीज़ फील्ड का जो फ्लक्स होता है वो शंट फील्ड के फ्लक्स की मदद करता है। आप देख सकते हैं दोनों में जो करंट की डायरेक्शन है वो सेम ही है। करंट की डायरेक्शन सेम होगी तो फ्लक्स की डायरेक्शन भी सेम ही होगी। इस तरह से आप देखते हैं यहाँ पे एरो लगा हुआ है और इस तरह से इसमें भी एरो मार्क किया गया है, दोनों में एक साइड करंट फ्लो हो रहा है। तो इस प्रकार की जो हमारी मोटर है वहाँ पे यूज़ की जाती है जहाँ पर लोड को तुरंत हटा देने की आवश्यकता होती है, जैसे कि कोयले काटने की मशीन होगी या फिर टूल मशीन जो एकदम गहरा कटाव करती हो, उस टाइप की मशीन। नेक्स्ट है डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर। इसमें जो है सीरीज़ फील्ड का फ्लक्स शंट फील्ड फ्लक्स का विरोध करता है। जैसे कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, सीरीज़ फील्ड शंट फील्ड, इसमें करंट की मात्रा दोनों में अलग अलग है। सीरीज़ फील्ड में इस साइड को जा रहा है और शंट फील्ड में इस साइड को, तो दोनों में फ्लक्स भी ऑपोजिट होगा, एक दूसरे के मतलब एक दूसरी कॉयल के फ्लक्स का विरोध करेंगे ये, तो वो डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर कहलाती है। इसके बाद जो कम्यूलेटिव मोटर और डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर है वो भी आगे दो दो टाइप के होते हैं, जैसे कि लॉन्ग शंट कम्यूलेटिव कंपाउंड और शॉर्ट शंट कम्यूलेटिव कंपाउंड, और लॉन्ग शंट डिफरेंशियल कंपाउंड और शॉर्ट शंट डिफरेंशियल कंपाउंड। उसको मैं दिखा देता हूँ कि उसमें किस तरह से बनाया जाता है उनको। तो यहाँ पे मैंने लॉन्ग शंट और शॉर्ट शंट के दो डायग्राम बना रखे हैं, इसमें आप देख सकते हैं ये लॉन्ग शंट मोटर का है और ये शॉर्ट शंट मोटर का है। लॉन्ग शंट मोटर में क्या होता है कि लॉन्ग शंट मोटर में जो हमारी शंट वाइंडिंग होगी वो सीरीज़ वाइंडिंग के बाद कनेक्टेड होगी, उसका एक सिरा यहाँ पे कनेक्टेड होगा सीरीज़ वाइंडिंग के साथ पैरेलल में।
और जो शॉर्ट शंट है वो यहाँ पे शॉर्ट यानी कि छोटी यानी कि सीरीज़ वाइंडिंग से पहले कनेक्टेड हो जाएगी आर्मेचर के पैरेलल में। ये तो पता है कि शंट वाइंडिंग जो है आर्मेचर के पैरेलल में लगेगी, तो लॉन्ग शंट में क्या लगेगी, आर्मेचर और सीरीज़ के साथ पैरेलल में लगेगी। और जो शॉर्ट शंट होगी उस टाइम जो फील्ड वाइंडिंग है वो सिर्फ आर्मेचर के साथ ही पैरेलल में लगेगी, उसके बाद सीरीज़ वाइंडिंग आएगी इस तरह से। ये दोनों में लॉन्ग शंट चाहे कम्यूलेटिव मोटर हो चाहे डिफरेंशियल कंपाउंड हो, इसी तरह से इसके कनेक्शन किया जाता है, लेकिन उसमें सिर्फ एरो का डिफरेंस होता है। जब कम्यूलेटिव मोटर की बात आए तो उसमें एरो दोनों इस तरह से एक साइड होंगे, यानी कि दोनों फील्ड फ्लक्स एक दूसरे का एक दूसरे की मदद करते हैं। जब डिफरेंशियल मोटर की बात आए तो उसमें एक में एरो इस साइड को जाएगा और दूसरे में एरो इस साइड को जाएगा। आप एरो की मदद से उसमें पहचान सकते हैं ये कम्यूलेटिव कंपाउंड है या फिर डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर है। कम्यूलेटिव कंपाउंड में दोनों एरो कॉमन होंगे, यानी कि एक साइड कॉमन कम्यूलेटिव, और जो डिफरेंशियल कंपाउंड है उसमें दोनों एरो डिफरेंट हो गए, डिफरेंशियल डिफरेंट। इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। तो ये थी आज की मेरी वीडियो जिसमें मैंने आपको types Of dc motor के बारे में बताया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video.